बड़े बड़े लोग सांसद हुए, लेकिन काम शहर के विकास के लिए चाहे ज़िले के विकास के लिए नहीं हुए। RK Singh जो ब्यूरोक्रेट हैं, उनको मालूम है कि काम किस तरह से कराया जाता है, तो वो काम करा लेते हैं।
हम्म।
बड़े बड़े काम हैं जो लोग नहीं कर पाते, RK Singh कर रहे हैं तो लोग उनको पसंद करते हैं। इस बार टिकट के बंटवारे में पैसे का बड़ा खेल होगा और आरा सीट को आजमाने के लिए बड़े बड़े माने भूप जिनको कहते हैं वो हाँ लगेगी बोली।
अच्छा। हम्म। बोली लगेगा। हम्म।
और कहा तो ये जा रहा है कि RK Singh का कार्यकर्ताओं से मिलते नहीं, वो ब्यूरोक्रेसी का उनका एक अपना एक अकड़ है, इसलिए वो कार्यकर्ताओं से नाराज़ हैं, इसलिए ये उनको शिफ्ट किया जाए।
हम्म।
लेकिन पब्लिक ओपिनियन अगर कोई लेगा कि भाई वहाँ का कौन सांसद होना चाहिए, तो एक ही नाम है RK Singh.
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी RK Singh को नापसंद करते हैं और यही कारण है कि BJP के भीतर, संगठन के भीतर RK Singh का विरोध लगातार हो रहा है।
अच्छा। हम्म।
Pawan Singh को अगर कैंडिडेट बना दिया जाए और इनको हटा दिया जाए तो वो चुनाव जीत जाएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन पब्लिक तो ये कहती है कि Pawan Singh कभी भी विकास के काम नहीं कर सकते। वो पॉपुलर हैं, वो गायक हैं, सिनेमा में स्टार हैं, सब हैं, उनके, उनका यूथ बहुत बड़ा फॉलोअर है, लेकिन आरा के लिए कोई विकास का काम कर पाएगा ये Pawan Singh में लोगों को भरोसा।
अच्छा। हम्म।
पब्लिक के बीच में वो गए हों और जन सेवा के लिए कोई बहुत बड़ा काम किया हो।
हम्म।
अब कहीं भोज करा दिया, कुछ गरीबों में कुछ बांट दिया अपने स्तर पे अपने जन्मदिन के मौके पर, ये अलग बात है।
हम्म। हम्म।
आरा सीट जो है हमेशा ही बाहरी लोग आकर उस पर कब्जा जमाते रहे।
अच्छा।
पूरे विधानसभा क्षेत्र को देखें तो विपक्षी पार्टियां जो हैं महागठबंधन की, उनकी ताकत ज़्यादा मजबूत है और उनके वोटर्स हैं, माने भाकपा माले के वोटर हैं और राजद के वोटर हैं, और ये सब अगर एक हो जाएंगे तो Pawan Singh को भिड़ना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। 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 मुश्किल हो जाएगा। नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। 2024 lok sabha chunav को लेकर राजनीतिक पार्टियों के तरफ से दावे तो खूब किए जा रहे हैं, लेकिन इसके अलावे दावेदारों की भी कमी नहीं है। दावेदार भी अब अपने अपने क्षेत्रों को लेकर राजनीतिक पार्टियों को संकेत देना शुरू कर चुके हैं और इसी कड़ी में बात हम Aara loksabha सीट की करने जा रहे हैं, क्योंकि यहां से जो अभी मौजूदा सांसद हैं वो हैं RK Singh, जो कि केंद्र में अभी मंत्री भी हैं, लेकिन BJP के टिकट पर ताल ठोकने की तैयारी में हैं। भोजपुरी के सुपरस्टार, बहुत लोग पावर स्टार भी कहते हैं, नाम है Pawan Singh. ऐसे में क्या Aara loksabha सीट पर 2024 के चुनाव में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा?
चर्चा करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि रंजन जी हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि उसी क्षेत्र से आते हैं तो बेहतर तरीके से समझाएंगे कि माहौल क्या है और आगे की रणनीति किस प्रकार बनते नजर आ रही है। क्या लगता है Aara Lok Sabha सीट की जब चर्चा छिड़ रही है, क्या दिखाई दे रहा है?
नहीं, Aara Lok Sabha क्षेत्र में पिछले दो बार से RK Singh सांसद हैं और आरा की पब्लिक जो है उनको बहुत पसंद करती है।
हम्म।
RK Singh ने अपने सांसद अपने कार्यकाल में इतना ज़्यादा काम किया है वहाँ पर कि वहाँ एक एक बच्चा उनको चाहता है कि ऐसा सांसद होना चाहिए। आप देखिए 1971 में शाहाबाद से बदल के ये आरा हुआ। आरा में बलराम भगत हुए, चंद्रदेव प्रसाद वर्मा हुए, meena Singh हुई, आप कांति सिंह हुई एक बार सांसद, बड़े बड़े लोग सांसद हुए, लेकिन काम शहर के विकास के लिए चाहे ज़िले के विकास के लिए नहीं हुए। RK Singh जो ब्यूरोक्रेट हैं उनको मालूम है कि काम किस तरह से कराया जाता है, तो वो काम करा लेते हैं।
हम्म।
रेलवे स्टेशन का हो, वो सोन नहर को ठीक करने की बात हो, आरा में स्टेडियम और रमना मैदान का सौंदर्यीकरण की बात हो, अनेक काम, माने एक दो नहीं अनेक काम जो बड़े बड़े काम हैं जो लोग नहीं कर पाते, RK Singh कर रहे हैं तो लोग उनको पसंद करते हैं। लेकिन हाल के दिनों में ये बहुत जोरों पर अभी रामनवमी के जुलूस में ये हुआ कि RK Singh के खिलाफ नारेबाजी हुई और जम के नारेबाजी हुई।
हम्म। हम्म।
उसके पहले कुंवर सिंह विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में विद्यार्थी परिषद के लोगों ने RK Singh का बहुत विरोध किया और उनके सामने मन उनसे बहुत हॉट डिस्कशन हुआ। कहा तो ये जा रहा है कि RK Singh का कार्यकर्ताओं से मिलते नहीं, वो ब्यूरोक्रेसी का उनका एक अपना एक अकड़ है, इसलिए वो कार्यकर्ताओं से नाराज़ हैं, इसलिए ये उनको शिफ्ट किया जाए।
हम्म।
लेकिन पब्लिक ओपिनियन अगर कोई लेगा कि भाई वहाँ का कौन सांसद होना चाहिए, तो एक ही नाम है RK Singh, RK Singh को ही ले।
हम्म। हम्म।
वोटों के समीकरण भी उसमें बदल जाते हैं, ये कौन राजद के वोटर हैं और कौन मुस्लिम वोटर हैं और कौन हिंदू वोटर हैं, ये सब बदल जाते हैं एक नाम RK Singh पर कि RK Singh को लोग चाहते हैं, अगर वो कैंडिडेट रहेंगे तो वो जीत जाएंगे।
हम्म। हम्म। विद्यार्थी परिषद के लोग आखिरकार RK Singh का इतना विरोध क्यों खुलकर करने लगे हैं? और खबर तो ये भी है कि आ, मोदी जी का भी अब थोड़ा हाथ जो है उनके सर से हटना शुरू हो चुका है।
हाँ हाँ, ये ये एक चर्चा तो बहुत जोरों पर है और इसमें सच्चाई भी हो सकती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी RK Singh को नापसंद करते हैं और यही कारण है कि BJP के भीतर, संगठन के भीतर RK Singh का विरोध लगातार हो रहा है, वो मुखर हो रहा है कि उनको किसी तरह से वहाँ से रिप्लेस किया जाए।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
और रिप्लेस करने की बात जब हुई तो Pawan Singh जो सुपरस्टार हैं और आरा के रहने वाले हैं, ठीक मेरे घर के बगल में ही उनका है, तो वो आरा के रहने वाले हैं तो लोग समझते हैं अच्छा राजपूत जाति के हैं, RK Singh भी राजपूत जाति के हैं, तो ये हो रहा है कि चूँकि राजपूत वोटर्स डोमिनेट करता है वहाँ पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
आरा के कई विधानसभा, बड़हरा विधानसभा अभी BJP के हाथ में है, हालांकि वो पहले राजद के हाथ में था।
हम्म। हम्म।
और एक एक आरा है वो अमरेंद्र प्रताप सिंह, दोनों ही रा, राजपूत BJP के हैं।
आरा भी है। हम्म। हम्म। BJP के।
तो ये वोटर वो लोग सोचते हैं कि Pawan Singh को अगर कैंडिडेट बना दिया जाए और इनको हटा दिया जाए तो वो चुनाव जीत जाएंगे।
हम्म।
लेकिन पब्लिक तो ये कहती है कि Pawan Singh कभी भी विकास के काम नहीं कर सकते। वो पॉपुलर हैं, वो गायक हैं, सिनेमा में स्टार हैं, सब हैं, उनके उनका यूथ बहुत बड़ा फॉलोअर है, लेकिन आरा के लिए कोई विकास का काम कर पाएगा ये Pawan Singh में लोगों को भरोसा है नहीं।
अच्छा। हम्म। क्यों क्यों ऐसे भरोसा नहीं होता है?
इसलिए कि RK Singh ने करके दिखाया, पिछले दस साल से RK Singh हैं वहाँ पर और दस दस साल से उन्होंने जितने काम किए।
हम्म। अब Pawan Singh सुपरस्टार हैं, पैसे भी अच्छे खासे हैं, क्या कभी समाज सेवा के तौर पर कभी काम करते नजर नहीं आए?
ऐसा नहीं, कभी भी उनको ऐसा नहीं देखा गया है कि पब्लिक के बीच में वो गए हों और जन सेवा के लिए कोई बहुत बड़ा काम किया हो।
हम्म।
अब कहीं भोज करा दिया, कुछ गरीबों में कुछ बांट दिया अपने स्तर पे अपने जन्मदिन के मौके पर, ये अलग बात है।
हम्म। हम्म।
लेकिन पब्लिक में उतरने के लिए आप जब वहाँ के प्रतिनिधि बनेंगे तो उसके पहले जनता के बीच आप कितनी बार गए?
हम्म।
आप तो एक घेरे में रहते हैं उनके जो।
वो तो कहते हैं कि हम तैयारी कर चुके हैं।
हम्म। हाँ, वो तैयारी ज़रूर कर चुके हैं। उनके दो, उनके सिनेमा के लोग, तीन लोग पहले सांसद बन चुके हैं।
हम्म। हम्म।
निरहुआ जिनको कहते हैं, दिनेश ला यादव आजमगढ़ से बन चुके हैं, रवि किशन सांसद बन चुके हैं, और आप मनोज तिवारी तो पहले से सांसद हैं और दिल्ली में अध्यक्ष भी रहे।
हम्म। आजमगढ़ से गए। हम्म। गोरखपुर से हैं। मनोज तिवारी। हम्म। हम्म।
तो ये तो एक है एक भोजपुरी स्टारों में जो गायक से स्टार बनते हैं, फिल्म स्टार, उन लोगों में है कि अब उनको सांसद बनना है, तो सबको सांसद बनना है।
हम्म।
अब खेसारी लाल यादव को भी सांसद बनना है, वो भी भाग्य आजमाएंगे और आजकल हो ही सकता है।
<laughs> हम्म।
लेकिन क्या Pawan Singh पब्लिक के बीच में लोगों में उनकी पकड़ है?
हम्म।
क्या जनता में ज़मीनी स्तर पर वो जा सकते हैं, लोगों से मिल सकते हैं और कोई काम किसी का करा सकते हैं कि नहीं?
हम्म।
ये एक बहुत बड़ा है।
नहीं, आप कह रहे हैं कि RK Singh ने अपने क्षेत्र में काम बहुत ज़्यादा किया है, लेकिन BJP के अंदर ही उनका विरोध शुरू हो गया है और नरेंद्र मोदी के नज़र में भी वो खटकने लगे हैं।
हम्म, हम्म,
तो ऐसे में ये माना जा सकता है कि हो सकता है कि उनका पत्ता कट जाए कट जाए।
खटक रहे हैं, हाँ, कट सकते
अब बिहार की राजनीतिक पर नज़र डालें तो सात दलों का गठबंधन है, वामपंथी दल भी इस बार साथ में है, आरजेडी भी है, जेडीयू भी है, और ये तमाम पार्टियां आरा में चुनाव लड़ चुकी हैं और तमाम पार्टियों का अपना एक अच्छा खासा जनाधार है, पकड़ है।
है, वहाँ पकड़ है।
तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या इन सात पार्टियों के तरफ से कोई उम्मीदवार उतार दिया जाए तो RK Singh हो या Pawan Singh हो, दोनों को नुकसान उठाना पड़ेगा?
RK Singh को शायद नुकसान नहीं उठाना पड़े, Pawan Singh को उठाना पड़ सकता है, क्योंकि राजद माने उसको आरा सीट पर राजद का है और ये माले का, भाकपा माले का आरा माने उनके तो दो विधायक भी हैं अभी, भाकपा माले के दो विधायक हैं, BJP के दो हैं तो दो उनके भी हैं और तीन उनके आरजेडी के हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। माले का। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। आरजेडी के हैं।
तो पूरे विधानसभा क्षेत्र को देखें तो विपक्षी पार्टियां जो हैं महागठबंधन की, उनकी ताकत ज़्यादा मजबूत है और उनके वोटर्स हैं, माने भाकपा माले के वोटर हैं और राजद के वोटर हैं, और ये सब अगर एक हो जाएंगे तो Pawan Singh को भिड़ना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा।
हम्म। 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 मुश्किल हो जाएगा।
RK Singh एक नाम है कि जिससे हम आपको बता रहे हैं कि मुस्लिम वोटर हो, यादव वोटर हो और या पिछड़ा या अति पिछड़ा कोई भी हो, उस नाम पर वोट कर देता है।
हम्म।
लेकिन जब दूसरा कोई कैंडिडेट BJP का होगा तो उसको भिड़ना पड़ेगा, और भिड़ना पड़ेगा राजद से, भिड़ना पड़ेगा भाकपा माले से और तमाम पार्टियां, माने कांग्रेस उसके साथ, हालांकि कांग्रेस की कोई वहाँ पर ताकत नहीं है, लेकिन सात पार्टियां जब एक साथ हो जाएंगी तो राजपूत वोटर्स केवल या कुछ नौजवान वोटर्स कह सकते हैं, वो वो सीट जिता पाएंगे ऐसा नहीं।
हम्म। हम्म। तो केवल राजपूत वोटरों के दम पे तो आप चुनाव जीत ही नहीं पाएंगे, आपको अलग जातियों के समीकरण को भी अपने पाले में करना होगा।
नहीं जी, नहीं जी। हम्म हम्म हम्म
पिछली बार सीपीआई एमएल से राजू यादव को टिकट दिया गया था और आरजेडी ने भी सपोर्ट किया था, महागठबंधन का समर्थन हासिल था।
राजू, हाँ। हम्म
इसके बावजूद लगभग एक लाख सैंतालीस हजार वोटों से वो चुनाव हारे थे।
हम्म हम्म।
तो इस बार भी क्या महागठबंधन से राजू यादव ही उम्मीदवार हो सकते हैं या क्या कोई नया चेहरा नजर आ सकता है?
नहीं, अभी तक तो सांसद के लिए अभी वहाँ पर राजू यादव एक चेहरा हैं कि उनको, लेकिन इस बार टिकट के बंटवारे में पैसे का बड़ा खेल होगा और आरा सीट को आजमाने के लिए बड़े बड़े माने भूप जिनको कहते हैं वो, हाँ, लगेगी बोली, और वहाँ तो टिकट बंटवारे के समय होगा।
हम्म। अच्छा। हम्म। बोली लगेगा। हम्म। हम्म।
अब देखिए पिछली बार जो सांसद थी दो साल, दो माने दो बार के पहले meena Singh, वो भी BJP में शामिल हो गई हैं, तो आरा से वो, उनको भी एक टिकट चाहिए, Pawan Singh को भी एक टिकट चाहिए, RK Singh तो सिटिंग कैंडिडेट हैं, तो BJP में भी टिकट के लिए मारामारी है।
हम्म। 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 मारा मारी है।
और उधर वो सात दलों का गठबंधन है।
हम्म।
आरा में भाकपा माले ने एक बार रामेश्वर प्रसाद वहाँ से सांसद रहे हैं, जब वो इंडियन पीपुल्स फ्रंट था तब वो सांसद रहे हैं, तो उन उनका भी वोटर बहुत है, माने भाकपा माले का और पिछड़े अति पिछड़ों का मुस्लिम वोटर्स हैं। तो ये सब अगर एक साथ हो जाएंगे तो BJP के ये जो तीन कैंडिडेट हैं, meena Singh अगर हो सकती हैं या Pawan Singh हो सकते हैं या RK Singh हो सकते हैं, तो RK Singh सबसे भिड़ सकते हैं, बाकी लोगों को दिक्कत।
हम्म। हम्म।
हालांकि आरा सीट जो है हमेशा ही बाहरी लोग आकर उस पर कब्जा जमाते रहे।
अच्छा।
आप देखिए बल, बलराम भगत लोकसभा अध्यक्ष रहे, वो वहाँ के नहीं थे।
हम्म।
आप देखिए रामलखन सिंह यादव बाहर से आके लड़े। आप देखिए RK Singh खुद सुपौल के रहने वाले हैं, वो वहाँ से जीतते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमेशा बाहरी कैंडिडेट जो है वही आरा की सीट पर कब्जा जमाता रहा है।
हम्म। जमाता है।
तो अब देखना होगा, बहुत दिलचस्प मोड़ पे है आरा का इलेक्शन।
हम्म।
R K Singh का अगर सीट जाता है तो BJP के लिए वो सीट मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि आरजेडी, भाकपा माले और जो विभिन्न पार्टियों का गठबंधन है वहाँ मजबूत स्थिति में है।
हम्म। मजबूत स्थिति में है। तो देखिए Aara loksabha सीट जो है अब हॉट सीट बनते नजर आ रही है। भले ही चुनाव में अभी वक्त है, लेकिन लोकसभा क्षेत्र है, बड़े-बड़े वहां पर इलाके होते हैं, यानी कि क्षेत्रीय जो वहां पर परिसंरचना है वो बहुत बड़ी होती है। तो अभी से जो उम्मीदवार हैं वो घूमना शुरू कर चुके होते हैं और इसीलिए दावेदारी भी पेश करते हैं। Pawan Singh ने दावेदारी पेश की और कई BJP नेताओं के साथ उन्होंने जाकर मुलाकात की। ऐसे में उनके चुनाव लड़ने की चर्चा तेज है और उन्होंने खुद कहा है कि वो तैयार हैं और पार्टी को ये सोचना अब करना है, सोचना है कि किसे टिकट देना है। और बात RK Singh की हो रही है तो हाल के समय में उनका विरोध देखने को मिला और जैसा कि ये भी चर्चा है कि पीएम मोदी के नज़रों में भी वो खटकने लगे हैं, तो ऐसे में उनके लिए ये समस्या बन गई है कि क्या फिर से तीसरी बार उनको उम्मीदवार BJP बनाएगी या नहीं बनाएगी। meena Singh भी दावेदारी पेश कर रही हैं, तो BJP को भी चुनना है, साथ ही साथ महागठबंधन को भी ये तय करना है कि कौन BJP से टक्कर ले सकता है, कौन सी सीट जो है निकाल कर महागठबंधन के पक्ष में आ, करके दिखाता है। और ऐसे में Aara loksabha की जो लड़ाई है वो बेहद दिलचस्प आपको आगे नजर आने वाली है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।